ओम स्री गने साय नमदूस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योग चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 14 अप्रेल गुरुवार के रासी फल के बारे में की यह दिन में इस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपून जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंश सकें चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आप पिछली कुछ कमियों से सीख लेकर अपनी दिन चरिया में और भेतर सुधार लाने की कोशिस करेंगे जिसमें आप सफल भी होंगे और इस तरह की कोशिस से लोगों के साथ सम्बंदों में आश्चर्य जनक सुधार आ जाएगा दोस्तो आज प्रतिष्ट लोगों से भी मुलाकात लाबदायक और सम्मान जनक रहेगी तथा उनके साथ समय व्यातित करना और सामाजिक गतिविदियों में भाग लेना आपके व्यक्तित में और अधिक निखार लाएगा आज रुके हुए काम बन सकते हैं उन पर अपना ध्यान अधिक केंदरित रखें आज घर में कोई मांगलिक कारेशंपन होने की भी संभावना है जिससे परिवार में प्रसंदता का माहौल रहेगा साथ ही आज का समय आपके लिए कुछ नई उपलब्दियों का निर्माण कर रहा है जो की भविश्य में आपके लिए बहुत ही अधिक फायदेबंद साबित होंगी दोस्तो अपनी योजनाओं को सुरू करने से पहले एक बार पुनहें उस पर सोच विचार अवश्य करें आज आपको कोई महतपउन कारे की सूच न मिलेगी उसे नजर अंदाज बिलकुल ना करें दोस्तो आज आपके साथ कुछ ऐसा घटित होने वाला है जिस से आपको लगेगा कि किसी का आसिरवाद आपके उपर है अपने पृतिभाओं को पहचाने और पूरी उर्जा के साथ अपनी दिंचरिया वे कारे प्रणाली पर ध्यान केंद्रित रखें दोस्तो रिष्टेदारों का घर में आज आगमन होगा आपसी मेल मिलाप घर में खुसियां और सुकून लेकर आएगा साथ ही किसी परिवारिक व्यक्ति की किसी भेतरीन उपलब्दी पर घर में आज जसन का माहूल भी होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज वरिष्ट तथा अनुबवी लोगों से सला लेने में आप परेज ना करें उनका मार्ग दर्सन वे सयोग आपके मनोवल को और अधिक बढ़ाएगा व्यर्थ की बाहरी गतिविद्यो में समय नश्ट आप ना करें नकारात्मक प्रवर्ती के लोगों से दूरी बना कर रखें वे आपको आपके लक्षे से भटका सकते हैं और किसी प्रकार का आर्थिक लुकसान और मान हानी की भी आज संभाव ना हैं वे ध्यार्ती अपनी पड़ाही के प्रती और अधिक ध्यान गेंदरित रखें आज खर्चों की बहुत अधिकता रहेगी इससे आर्थिक इस्तिती डगमगा सकती है इसलिए बजट बनाकर चलना जरूरी है कभी-कभी आपका एहम और क्रोध पूर्ण श्वयभाव परिस्तितियों को दूसित कर सकता है इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें दोस्तों साथ साथ अपने सुब चंतकों पर किसी भी प्रकार का विचार विमर्ष करने से उचित हल प्राप्त हो सकता है घर के बड़े बुजरगों की देखवाल में भी समय व्यतित करना आवशक है भूमी संबंदित कारों को लेकर कागजातों में कोई दिक्कत आज आ सकती है परन्तु जरासी भी समझदारी और समझ बूज से काम बहुती आसानी से बन जाएंगे आज रूपे पैसे का लेंदेन ना ही करें तो अच्छा है दोस्तों अपने बजट को ध्यान में रखकर आप घर्च करें कोई पैत उत्रिक संपत्ती संबंदित मसला उठने से हलकी फुलकी नोक जोक हो सकती है विवेक और समझदारी से आप काम लें तो भैतर होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लवलाइट कैसे रहने वाली हैं दोस्तों परिवार के साथ मनुरंजन संबंदित कारों में समय आपके आपसी संबंदों में काफी मधूरत आएगी पती पतनी के संबंद खुशनुमा रहेंगे सौपिंग और मौज बस्ती में आज समय व्यतित होगा प्रेम संबंदों को भी परिवारिक स्विकर्ति प्राप्त होगी व्यवशाय और परिवार दोनों जगहें तानमेल बना रहेगा जिससे बहतरिन वातावरन रहेगा घर की छोटी मोटी नकारात्मक बातों को नजर अंदाज करें इससे संबंदों में कभी कटूता नहीं आएगी और आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत रहेंगे दोस्तों बात कर लेते हैं जब का वैवेशाय केरियर क्य व्यक्तियों के कामकाज आज ज्यादा रहेंगे प्रतिष्ट लोगों से अपने संपरकों को आप और अधिक मजबूत करें उनके दोरा आपके वैवशाय में नए ओर्डर और अनुबंद प्राप्त हो सकते हैं सरकारी सेवारत व्यक्तियों के ऊपर अतिरिक्त कार्य भार आप अपने योग गिता वै काबलियत दोरा अपने प्रतिष्ठान में कुछ बदलाव लाने की कोशिश करेंगे और उसमें आप सफल भी रहेंगे कुछ नए जन संपरक भी आज इस्थापित होंगे ओफिस में बॉस वै अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रहेंगे हैतरीन निर्न ले पाएं दोस्तो नौकरी में आप अपने काम के प्रति किसी भी प्रकार की लापर भाई ना वरतें वैविसाइक गति वीदियो में सुधार आएगा करमचारियों के प्रति आपकी उधारता वै उत्तम वहवार उनकी कारे छमता को और भी अधिक बढ़ाए दोस्तो साती सात कारे छित्र में आप सभी गति वीदियों को सुचारों रूप से नियंतरित करेंगे अपनी कारे प्रणाली दूसरों के सामने जाहिर ना करें कोई इसका नाजायज फायदा उठा सकता है नौकरी पेशा व्यक्तियों की उनके उचित काम के लिए तारीफ और साख बनेगी जिससे उनका मन काफी प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा परंतु जादा काम के दवाब की बज़े से पैरों में दर्द और ठकान महसूस हो सकती है इसलिए आप सैयमित दिन्चरिया रखे इसके लिए दोस्तो आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोजान योग करें वैयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री हरी विश्नुजी के प्रतिमा के सामने एक घी का दीपक जलाएं साथ साथ आप वहीं बैटकर भगवान श्री सत्यानारान की व्रत कथा जरूर सुनें या पिर पढ़ें या दोस्तो ऐसा करने से भगवान श्री हरी विश्नुजी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशाने चल लहीं हैं समस्त परेशानियों कंत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कर रहें भगवान श्री हरी विष्णुजी के असर भूलें धन्यवाद